प्रतम पूज निय भगवन जो भगतों कहलाते हैं गोरी नंदन हम श्री गणिश की गाथा गाते हैं हम कता सुनाते हैं क्यूं देवों में ये सबसे पहले पूजे जाते हैं पहले पूजे जाते हैं गोरी नंदन हम श्री गणेश की गाता गाते हैं, हम कथा सुनाते हैं हे प्रथम पूझ भगवान, शीगण पति देव महान गोरा मा ने उब्टन से इनको उप जाया है, स्नानागार के द्वारे पर इनको बिट लाया है गोरा से मिलने शिव जी फिर वहाँ पे आये हैं, बालक एक अंजान द्वार पे बैठा पाये है भीतर जाने को शिव जी को बालक ने रोका है, क्रोध में आकर शिव शंकर ने मारत शूल फेका है बालक का पिरशीश काट कर हवा उड़ा दिया, मा गोरा ने भगतों तिर भारी उतपात किया गोरा विलाप को देख के सारे घबरा जाते हैं, गोरी नंदन हम श्री गणेश की गाता गाते हैं, हम कता सुनाते हैं हे प्रतम पूझ भगवान, शीगर्पति देव महान हे प्रतम पूझ भगवान, शीगर्पति देव महान विष्णू को काशिव जीने जाओ, जल्दी से जाओ पहले जो भी मिले तुम इसका शीष काट ले आओ मारग में श्री विष्णू जी हाथी को पाते हैं शीष काट कर गज का फिर तो वो ले आते हैं गज का शीष लगा कर बालक को जिलवाया हैं मादोरा ने शिवगणू ने फिर मोध मनाया हैं सभी गणों के ईश हैं ये सो नाम गणेश पायां देवी देवता आये सभी चर्णों में शीष नवायां नंदी भिंगी मिल करके जैकार लगाते हैं गोरी नंदन हम श्री गणेश की गाता गाते हैं हम कता सुनाते हैं हे प्रतम पूझ भगवान शीष पति देव महान हे प्रतम पूझ भगवान शीष पति देव महान सारे केलाश पे श्री गणपत थे भारी धूम मचाते मात पिता से गणेश जी थे लाग बहुत तो पाते बचपन से ही बुद्धी मता के होने लगे थे चर्चे सबसे बुद्धी मान है गणपत देवी देवता कहते बड़े भाईया है कार्तिक यू तो लाड लड़ाते हैं पर गणेश की जादा प्रशंसा सुन नहीं पाते हैं सोचा कार्तिक ने फैसला आज यहीं हो जाए हम दोनों में कोन सेस्ट है कोई ये बत लाए चोटे भाई गणपत के वो पास में जाते हैं हम कोरी नंदन श्री गणेश की गाता गाते हैं हम कता सुनाते हैं हे प्रतम पूझ भगवान श्री गणपति देव महान हे प्रतम पूझ भगवान श्री गणपति देव महान हम दोनों में कोन सेस्ट है बुद्धी किसकी भारी चलो पूझ के आते हैं हम सब से बारी बारी ब्रह्मा जी के पास कार्टिक और गणपति जाते उनके पावन चर्णों में फिर दोनों शीश नवाते हम दोनों में कोन सेस्ट है किरपा कर बत लाएं ये जगड़ा है ब्रह्म देव जी आप ही निपटाएं प्रश्न सुना ये ब्रह्म देव जी चक्रा जाते हैं उन दोनों के प्रश्नों को सुल जा नहीं पाते हैं विश्नु लोक की उन दोनों को राह बताते हैं अम कोरी नंदन शीगणेश की गाता गाते हैं हम कता सुनाते हैं हे प्रथम पूझ भगवान शीगणपति देव महान हे प्रथम पूझ भगवान शीगणपति देव महान विश्नु चरण में गए दोनों और शीष नवाया है अपने मन का प्रश्न दोनों ने उन्हें सुनाया है संकट धर्म में फस गए श्री विश्नु जीते अकुलाएं किसको स्रेष्ट बताओं श्री हरी समझ नहीं ये पाएं तुम दोनों ही स्रेष्ट हों दोनों जगणा ये निपटाओं पहले की तर तुम दोनों अपना जीवन बितलाओं अपनी सेष्ट तजानने को दोनों ही अड़ गएं श्री हरी से उत्तर जाने के पीछे पड़ गएं देव लोक की दोनों को वो राह दिखाते हैं अम कोरी नंदन श्री गणिश की गाता गाते हैं अम कता सुनाते हैं हे प्रतम पूझ भगवान शीगर्पति देव महान हे प्रतम पूझ भगवान शीगर्पति देव महान गूमते गूमते दोनों देव लोक में आ गएं किंद्र के दरबार में दोनों फिर पहुच गएं देव राज को अपने मन का हाल सुनाया है हम दोनों में कौन सेष्ट है प्रशन बताया है प्रशन सुना दोनों का इंद्र भी भगतों गबराएं देव रिशी नारद इंद्र की मदद को आगे आएं तुमरे पिता से बढ़कर कोई देव नहीं है दूजा वहीं बता सकते हैं उत्तर प्रशन जो तुमने पूछा घूम घाम के दोनों फिर कैलाश पे आते हैं हम गौरी नंदन श्री गणेश की गाता गाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे प्रथम पूझ भगवान श्री गणपति देव महान हे प्रथम पूझ भगवान श्री गणपति देव महान कार्तिक और गणेश गए फिर मात पिता के पास प्रशन का उत्तर पाने की थी दोनों के मन में आस तुम दोनों ही सेश्ट हो पुतरो खत्म विवाद करो मात पिता के समझाने पर भी वो नहीं माने कौन है हम दोनों में उत्तम जानन की थाने मात पिता ने दोनों को फिर पास बिठाया है बड़े प्यार से गोनों को उत्तर बतलाया है उनके मन के प्रश्न को वो उत्तर बतलाते हैं हम कौरी नंगन शीगणेश की गाता गाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये प्रथम पूझ भगवान शीगण पति देव महान इस ब्रह्मांड की साथ प्रदक्षिन जोगी पहले लगाएं इस श्रिष्टी में सब से श्रिष्ट तम वो ही कहलाएं दोड लगाने की दोनोंने कर ली फिर थैयारी कार्तिक मयूर बैठे गड़ पत मूसे की असवारी कार्तिक के मयूर ने फिर उचीत उडान भरी छोटे कदमों से मूसा चले विपदा है बड़ी गड़ पत सोचें ऐसे तो कर्तिक ही जीत जाएं मूसे और मयूर कम काबल हो नहीं पाएं गड़ पत अपनी बुद्धी की फिर योक्ति लगाते हैं हम कौरी नंदन शीगणिश की गाथा गाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे प्रथम पूझ भगवान शीगण्पति देव महान हे प्रथम पूझ भगवान शीगण्पति देव महान सबसे पहले इस जीवन में मात पिता का स्थान मात पिता के चर्णों में ही बसता है प्रम्हान मात पिता की करनी चाहिये सबसे फेले पूझ आ इन चर्णों का करो वन दन मिल जब भी भगतों मोका मात पिता प्रम्हांड है मेरे करो इनकी परिकम्मा परिकम्मा करते करते कर डाली सात प्रदक्षिनों कार्तिक जब वापस आये तो गणेश को विजई था पाया सारी बात को जाना फिर चर्णों में शीश नवाया गणपत के संग मात पिता की जै जै बुलाते हैं हम कौरी नंधन श्री गणेश की गाता गाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये प्रतम पूझ भगवान शीगर्पति देव महान पथम पूझ का मात पिता ने फिर दीना वरदान गणपत को नमन करने आया सारा ब्रह्मान इस लीला के माध्यम से भग तो मिलती ये शिक्षा मात पिता से बढ़ कर कोई देव नहीं है दूझा मात पिता को इस जीवन में देना प्रतम अस्थान दर्ती पर तो मात पिता ही होते हैं भगवान चंदन ने गणपत चरनों में शीश नवाया है मात पिता है सबसे पहले ये समझाया है पून हुई गाथा वाणी पे विराम लगाते हम कोरी नंदन शीगणेश की गाता गाते हैं हम कथा सुनाते हैं ए प्रतम पूझ भगवान शीगणपति देव महान